जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, मात्र एक बार ये भोग माता काली को लगाने से माता काली आपको सब कुछ बताना शुरू कर देती है। जी हाँ दोस्तों, जितने मेरे माता काली के भक्त हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं और जो Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल से जुड़े हुए हैं, उन सभी भक्तों की यही चाहत होती है कि हम माता काली को ऐसा भोग लगाएं जिससे माता काली हमें सब कुछ बताना शुरू कर दे। जैसे कि अच्छी चीज़ भी बताना शुरू कर दे और बुरी चीज़ भी बताना शुरू कर दे। मतलब हमें हर चीज़ की जानकारी माता काली बताना शुरू कर दे। हम ऐसे कौन सी पूजा करें, ऐसा कौन सा मंत्र जपे जिससे माता काली हमें सब कुछ बैठे बैठे हर किसी व्यक्ति के बारे में, हमारे खुद के बारे में, हमारे घर परिवार के बारे में माता काली सच्चे वचन के साथ हमें बता दे। तो यही चीज़ आज के समय में लोग ज़्यादातर करते हैं, भक्ति पूजा पाठ करते हैं, भक्तों के पास भी जाते हैं, तांत्रिकों के पास भी जाते हैं। वो उनसे पूछते हैं कि हमें माता काली से कैसे पूछा लेनी चाहिए, और वो भक्त तांत्रिक उन्हें बताते भी हैं कि इस तरीके से ये कार्य कर लेना, आपको माता काली पूछा देना स्टार्ट कर देंगी। लेकिन वो सब कुछ कर लेते हैं, उसके बावजूद भी किसी किसी व्यक्ति को उनका फ़र्क दिखाई देता है और किसी किसी व्यक्ति को बिल्कुल भी ज़ीरो परसेंट का फ़र्क नहीं होता है। तो आज अगर आपको माता काली से कुछ भी बातें करनी है, अगर आप चाहते हैं माता काली आपको बैठे बैठे सोते सोते सब कुछ बता जाए कि जिस व्यक्ति के बारे में आप उनसे पूछेंगे, जिस भी व्यक्ति के बारे में, उसकी सारी जानकारी आपको माता काली बैठे बैठे खुद ही आपके कानों में बता जाए। तो आप लोगों को माता काली को मात्र एक बार ये भोग लगाना होगा। जैसे ही आप एक बार ये भोग माता काली को लगाएंगे तो माता काली आपको सब कुछ हर एक व्यक्ति के बारे में बताना शुरू कर देगी जब आप ये भोग पहली दफ़ा माता काली को लगाएंगे। और ये भोग आपको कहाँ पर लगाना है, वो आपको आप घर पे नहीं लगाना है, ऐसी जगह पे जाके लगाना है जो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी के साथ ही बताऊंगी। लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो जितने भी काली माता के भक्त हैं, तो वो भक्त सोचते हैं कि हमें ऐसी सिद्धि और शक्ति प्राप्त हो जिससे कि माता काली हमें बैठे बैठे सब कुछ बता दे। अगर हम उनसे कोई सवाल करें तो वो सच्चे वचन के साथ हमें सब कुछ बता जाए, सामने वाले व्यक्ति के मन में क्या चल रहा है वो भी मुझे बता जाए। मतलब सब कुछ माता काली हर एक इंसान की पूछा हमें बताना शुरू कर दे। ऐसी हम कौन सी साधना करें।
तो आपको साधना करने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। आप जैसे भी अपने घर में महाकाली की पूजा पाठ करते हैं प्रतिदिन या जैसे भी, तो आप पूजा पाठ अपनी वैसे ही रखें, ठीक है। मैं पूजा पाठ में नहीं कह रही कि आपको कुछ चेंजेस करने होंगे, ऐसा कुछ नहीं है। पूजा पाठ आपकी वैसे ही चलेगी जैसे आप पहले से करते आ रहे हैं। आपको करना क्या है, बस एक शनिवार के दिन समय निकाल के थोड़ा सा, या तो आप ये कार्य सुबह भी कर सकते हैं और शाम को भी कर सकते हैं, ठीक है। इसका कोई समय नहीं है, आप सुबह शाम किसी भी समय दोनों में से कर सकते हैं। तो आपको करना क्या है, ये माता काली आपको बताना सब कुछ स्टार्ट कर देगी, शुरू कर देगी जब माता काली का ये भोग आपके हाथों से माता तक पहुंचेगा। आपको एक शराब का पौवा लेना है इंग्लिश का, ठीक है। एक मीठा पान लेना है, पांच तरह की मिठाई लेनी है और उसके साथ साथ आपको बता दूं, आपको माता काली के लिए मीठे में यही भोग लेना है और एक ग्यारह नींबू की माला लेनी है और थोड़े से काले तिल लेने हैं, पीली सरसों मिक्स करके काले तिल और पीली सरसों को आपको एक साथ करना है, ठीक है। और उसके साथ साथ तीन बतासे, छः लौंग, ये सारी चीज़ें आपको एक लाल कपड़े में रखनी, कम से कम सवा या ढाई मीटर आप लाल कपड़ा ले लेना, साफ़ सुथरा लेना है। ये नहीं कि आपके घर में है तो आप वही ले लें, ऐसे नहीं, आपको बिल्कुल साफ़ सुथरा प्योर लाल कपड़ा लेना है जिसमें कि माता का भोग आपको रख कर आना है शनिवार के दिन। तो ये जो सारा मैंने आपको भोग बताया है, ये आपको घर पे नहीं चढ़ाना है, ये आपको माता काली के मंदिर में चढ़ाना है या तो फिर ये आपको चौराहे पर चढ़ाना है, ठीक है। अगर आस, आपके आसपास कोई भी माँ काली का मंदिर हो तो आप वहाँ चढ़ा दें। अगर आपके आसपास माता काली का मंदिर है नहीं, बहुत दूर दूर है, जैसे कि चार चार पाँच पाँच घंटे का रास्ता है, दो दो तीन तीन घंटे का, तो आप ये कार्य चौराहे पे जाके करें। ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस माता काली का नाम लेके, माँ शमशान काली का नाम लेके ये भोग आपको वहीं पे रख देना और माता को बोलना है, माता मैया परमेश्वरी, ये आपका भोग है जो मेरे से बना है, मैं अपनी श्रद्धा से आपके लिए भोग लेके आया हूँ, आप इसे स्वीकार कीजिए और मुझे ये सिद्धि प्राप्त कराइए कि मैं जब भी कभी आपसे कुछ पूछूं तो मुझे उस चीज़ का जवाब सच्चे वचन के साथ मिलना चाहिए। मतलब हर एक व्यक्ति की मन की बात मैं जान सकूं और सभी को सब कुछ सच बता सकूं जो भी मेरे पास दुखियारी आए। इतना बोल के आपको वहाँ से चल देना है, बस ये भोग आपको लगाना है, माता काली आपको सब कुछ बताना शुरू कर देगी। तो चलिए दोस्तों, हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, ओम नमः शिवाय।